शोताओं दूरभाश पर इस समय हमारे साथ जूड़ रहे हैं श्री रमेश बडूनी जो की प्रवक्ता हैं फिजिक्स के राच किये इंटर कॉलेज मिस्राज पट्टी सहसपूर देहरदून में बडूनी जी कारेक्टर में बहुत-बहुत स्वागत है आपका बडूनी जी हम सभी जानते हैं कि इस समय लॉक्डाउन का समय चल रहा है और इसमें हमारे जो चात्र चात्रा हैं वो प्रवावित हो रहे हैं क्योंकि उनकी जो परिक्षाएं हैं वो अब ही पूरी नहीं हुई है और जो नया सेशन है वो शुरू होना था सब चीजें कहीं न कहीं बीच में अटक गई है और अनिश्टा का एक वातवरण है ऐसे में यदि हम आपके इंटर कॉलेज की बात करें तो इस समय किस तरह की गतिविदियां आप लोग संचालित कर रहे हैं जैसे कहा जा रहा है कि ऑनलाइन टीचिंग चल रही है सब चहां तक आउनलाइन का प्रश्ण है इस समय तो हम यह नहीं कह सकते हैं कि हम पूर्ण पर हैं आउनलाइन जो है सिक्षाण कर पा रहे हैं उसके बहुत सारे वज़े भी हैं पर फिर भी हम कुछ देमों से जैसे कि हमारे अपने स्कूल का एक पोर्टल है तो है तो वहां पर हम क्लासवाइज होम वर्क वहां पर बच्छों को देते हैं वहीं से कुछ फीड़एक भी ले रहे हैं पिर कुछ वर्टसएप ग्रूप पर भी हम बच्छों को कुछ काम दे रहे हैं बच्छों के पैरेंट्स के साथ हमने कुछ चेरिंग कर रहे हैं तो इस तो था लेकिन फिर नेट चला गया, उनके पार डिवाइस नहीं है, ये बड़े इसू है जो आज की डेट में हमें देखने होंगे, रिसोर्स की एक बड़ी कमी है, इसकी वज़ाए से ये नहीं हो पा रहा है, और भी इसके अन्य कारण भी है, कि हम अधिक साधिक बच्चों तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, जी, तो आपका जो छेतर है, इसमें ग्रामीन छेतर से बच्चे आते हैं, एक ग्रामीन बुर्गम स्कूल है ये, तो यहां पर बच्चे ऐसी जगों से भी आते हैं, यो आटाट नो किलोमेटर पैदा चलते हैं, फिर वो स्कूल पहले उन्हें दिक्त थी, और अब हमारे लिए उन तक पहुँचना भी एक बड़ी चुनौती है, और हम उन बच्चों तक पहुँच भी नहीं पा रहे हैं, अगर हम चाहें भी इस परस्नली एक बार उनको बुला कि इस इंसे बाचित कर लें, लगिन वो भी संभव नहीं उपा रहे हैं, तो कि बच्चों के अंदर भी इस तरह का माहूल क्रियेट हो गया है, इस पैंडमिक के टाइम में, उनमें भी कही नहीं इस तरह का भाव पैदा हुआ है, जिससे वो थड़ा बहनी क्यों है, तो आप लोग जैसे उनको होमवर्क देते हैं, तो क्या उन्हें इस बारे में भी आप अवगत करा रहे हैं कि ये बिमारी भयानक तो है, इसका प्रसार बहुत देजी से हो रहा है, लेकिन इतनी घबराने की जरूरत नहीं है, यदि हम एतियात बढ़ते हैं, हम सैयम से काम लें, तो इसको जीत सकते हैं बिल्कुल, इस तरह की बाते करनी बहुत जरूरी हैं, यह हम कर भी रहे हैं क्योंकि हमने कॉमुनिटी लेवल पे पैरेंट्स के साथ भी इस तरह की बातों को सेयर किया है, हमारी उनसे बार तलाब दी हुई, और अभी हम अलग अलग मादम से, सूचनाओं के मादम से, यह नहीं करना तो उसमें ज्यादा उनका इंटरस हो जाता है, यह उसको जरूर करेंगे, तो उससे में बहुत जरूरी है कि पैरेंट्स और जो कॉमुनिटी है, उसका भी हमें साहता मिले, और टीचर्स भी हम सब आपस में समय समय पे बच्चों को काउंसलिंग करते रहें, में चीज यहाँ पर यह होगी कि हमें उनसे बाचित करते रहना होगा, और उनसे जब हम टैक में रहेंगे तो उनका कॉन्फिटेंस लेवल उपर आएगा, पैरेंट्स को घर में ऐसा माहूल बनाना होगा, यह बच्चों के आसपास जब रहते हैं तो उनके साथ बड़ी सा ही नहीं है, अगर उनको यह बचा जाए एक आम बुखार कासी जुखाम है और इससे हम रिकवर कर सकते हैं तो वो समझ जाएंगे और समझ भी रहें जिस तरह का मनलब, यह डिपेंड करता है कि हमने किस तरह से उनके साथ संबाद करते हैं, तो कि जो मुश्किल है वो आसान द्याले हैं, उन वो अपने चैनल्स के माध्यम से भी सिक्षा का प्रचार प्रसार कर रहे हैं और ऐसे पार्ठे करम तैयार किये गए हैं, दूर दशन देहरादून से भी इस तरह के कारिकरम प्रसारीत किये जा रहे हैं, इसके बारे में थोड़ा बताएं हमारे शोताओं क और खासत और सेजोगरामी इंड शेतर के क्यों हैं कि वो इन कारिकरमों का लाब उठा सकते हैं? अब अन्य सब्जेक्ट पर भी होगा लेकिन अभी तीस तारिक सके हमारे जितने जी वीडियो लेशन आ रहे हैं, वो बोसिस यह हो रही है कि हर बच्चे को जो सुदूर बच्चे ग्रामी इन शेतरों में हैं को भी स्ट्डूल भीचा गया और वो देख रहे हैं तो अभी हमारे पास लगबग 40-50,000 बच्चे डेली लावानित हो रहे हैं और इन चैनल पर बेख रहे हैं बड़ुनी साहब यह इसे नियुदो को छोटा होगाई कि वसिक्स की सतरह से कौनसे सिद्धाने से में फीजिक्स यह प्र नजरी जो डिप्ल सींगे तो तो अगर जो हमारे बातावरण में को भी छीनक रहा है या कहीं से भी ऐविन जैसे पानी का पभल है, उसी तरह का जो एई ड्रॉपलेट भी होते हैं, इसमें ड्र Wow patt हैं जया सी अजी मोस्पेर में आते हैं, तो Always पर मेरा पर से खालआ के साथ हवा के साथ मौज़ वह सब्सक्राइब करनने और अगर इसे दूरी तक ट्रैवल करते हैं तो जहां तक जो अभी तक जो रिसर्स थी उसमें यह आ रहा था कि यह शे फुट रिया लगवाओ डेज़ दो मीटर तक ही ट्रैवल करते हैं लेकिन अगर उस एरिया में हवा का दवा अधिक हो हवा वहां पर जादा हो तो यह जादा दूरी तक भी ट्रैवल कर सकते हैं तो जाते हैं मीटर साथ मीटर तक ही दूरी पर भी यह जा सकती है और इसी वजहे से यहाद्रापलेट यह नाथ आफ पर भी यह हमारे को इंटक कर सकती हैं अगर बातावरन की हुमिडिटी वहां पर कम से कम हो तो यह जल्दी खतम हो सकती है लेकिन आज कर जैसे मौसम है चेंज हो जारा है अब यह लॉग तक जाएगा अगर मौसम इसी तरह से चेंज होगा बड़ुनी साब यदि हम एर ट्राइवल की बात करें हवाई जाहस के अंदर जिस तरह का हवा का दबाव होता है तो वहां पर संक्रमन की सिती जादा हो सकती है बिलकुल हो सकती है हो तो हम जादर जादर सेनिटाइजिशन करेंगे तो ड्रॉपलेट नहीं दनेंगे तो वह इंट्रेक्शन के चांस काम होंगे अब यह करता है कि मतलब हमने कोई चीज शूरू तो करनी है अपना तो यह सब चीजे करनी है तो उस हिसाब के जो है यह भी करना होगा लेकिन बह हैं उनसे क्या क्या चाहेंगे सोशल डिस्टैंसिंग और हैंड हाइजिन के संबंद में हम यह कहेंगे जी बच्चे तो की बड़े यह लिजे नौटी भी होते हैं और वह बहुत जादा ध्यान भी नहीं देते हैं और क्यार भी नहीं करते तो उसके लिए हम सभी को मिल जु है हमारा तो वहाँ पर यह चीजे बहुत जादा ध्यान दिया रखने की जरुद है तो कि वहाँ पर यह से अनुथ यहाँ करраж में के यह जी बार, आपने तो इसे लोगों के जिनके संपर्द में आते जो अंजान है उनसे पैटान के नहीं है या उस एरिया में क्यों नया आए तो उनसे पूरी तरह से बचें कोसिस करें जब भी उनसे मिले या उनके आस्पास जाएं तो इसके बार अपने हाथ आ मुझ धंक से दोएं घर के अंदर जो है ऐसे ना जाएं आपकल अपकल बाहरी उतारें आपने कपड़े उपरों को दूप में चुखा दें वापस बाहरी उतार दें तो इस तरह के जहां गाउं में भी काफी हम देख रहे हैं डेली की काफी अख्र अधी में प्लान करने की जरूरत है। आपका बहुत बहुत आभार धन्यवाद